तो friends, this is Manish and so welcome to Exam Top YouTube channel. दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है UPPSC RO ARO 2023 का एग्जाम आप सभी का लगा हुआ है। उसी क्रम में ध्येय आईएएस की तरफ से जो टेस्ट सीरीज दी जा रही है उसी का ये टेस्ट सीरीज नंबर दो होगा। पिछले लेक्चर में हमने 50 प्रश्नों को कवर किया था। आज के इस लेक्चर में आज हम जो बचे हुए लगभग हमारे जो 90 प्रश्न हैं उनको आज की इस वीडियो में हम देखेंगे और ये देखेंगे किस प्रकार के प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। इस वीडियो में हम दो प्रकार के प्रश्नों को देखेंगे, सामान्य अध्ययन के साथ साथ करंट अफेयर के भी प्रश्नों को। तो चलिए आज के सेशन को कंटिन्यू करते हैं। जो भी साथी पहली बार चैनल से जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे किसी प्रकार की कंटिन्यू वीडियो आप सभी के सामने शेयर होती रहे। चलिए आज के पहले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। आज की क्लास का पहला प्रश्न पहला प्रश्न आपके सामने है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक अमीनो अम्ल प्रोटीन की प्रचुरता वाले खाद्य पदार्थों में उपस्थित होता है? बताइए इस प्रश्न का सही आंसर क्या होगा। याद रखेंगे पहले प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए टाय, टायरोसिन। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। ठीक है, इसी क्रम में दूसरा प्रश्न है कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? बताइए। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्नों की श्रेणी में होगा, तो आप चाहें तो ऐसे प्रश्नों को आप याद रखें, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न की श्रेणी में आएगा। एक तरफ विटामिन दिए गए, दूसरी तरफ रासायनिक नाम दिए गए। विटामिन बी फाइव की बात की जाए तो इसको पेंटोथेनिक अम्ल कहा जाता है, ये बिल्कुल सही है। विटामिन बी नाइन की बात की जाए तो इसको यहाँ पर नाम दिया गया फोलिक अम्ल, तो ये बिल्कुल इसका भी सही है। विटामिन बी ट्वेल्व की बात की जाए तो इसका जो रासायनिक नाम है इसको बोलते हैं साइनाकोबालामिन, तो ये भी बिल्कुल आपका सही है। विटामिन बी टू की बात की जाए तो ये आपका गलत दिया गया कि विटामिन बी टू को ये नहीं कहा जाता, ये जो कहा जाता है ये विटामिन के को कहा जाता है। ठीक है, आप इस तरीके से समझें, ये जो नाम दिया गया ये वाला, ये विटामिन के का नाम है। ठीक है, किसका? विटामिन के को कहा जाता है। और विटामिन बी टू को जो कहा जाता है इसको कहा जाता है राइबो, आप याद रख सकते हैं, देखिए इसको कहा जाता है राइबो फ्ले फ्लेक्विन। ठीक है, तो राइबोफ्लेविन किसको कहा जाता है? याद रखेंगे राइबोफ्लेविन कहा जाता है विटामिन टू को, और विटामिन ट्वेल्व को कहा जाता है यहाँ पर जो दिया गया था। तो इस प्रकार इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो ये गलत है, बाकी ये तीनों ऊपर वाले सही सुमेलित हैं। अगला प्रश्न आप सभी के सम्मुख है कि निम्न में से किस एक नदी का उद्गम स्थल मैकाल पठार नहीं है? बताइए। यहाँ पर तीन नदियां मैकाल पठार से निकली हैं, एक नदी ऐसी कौन सी जिसका उद्गम मैकाल पठार नहीं है? ठीक है, यहाँ पर आप स्पष्ट देखेंगे मैकाल पठार नहीं है, ये दिया गया है। तो दोस्तों इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, गोदावरी नदी। यहाँ दोस्तों गोदावरी नदी इसका क्षेत्र नहीं है। जब मैकाल पठार की बात की जाए तो ये जो मैकाल पठार ये आपके छत्तीसगढ़ राज्य में है। कौन से राज्य में? ये भी आपसे पूछ सकता है, छत्तीसगढ़ राज्य में कि मैकाल पठार कहाँ पर है। ये दोस्तों छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है। इसके पश्चिमी भाग से नर्मदा नदी निकलती है। ठीक है, पश्चिमी भाग से नर्मदा नदी, उत्तरी भाग से आपकी सोन नदी निकलती है। ठीक है, और दक्षिणी भाग से इसके महानदी निकलती है। तो जो गोदावरी नदी है ये प्रायद्वीप भारत की सबसे बड़ी नदी है। इसका जो उद्गम है वो महाराष्ट्र नासिक से होता है। इसका सही जवाब होगा option number A. Most important प्रश्न था, आप इसे याद रखेंगे। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे।
अगला प्रश्न है कि नीचे दो कथन दिए गए जिनमें से एक को अभिकथन और दूसरे को कारक कहा गया है। अब आइए एक एक कथन को पढ़ेंगे। कथन कह रहा है कि कान, नाक एवं गले के डॉक्टर द्वारा उत्तल दर्पण का विशेष रूप से प्रयोग किया जाता है। कारण, उत्तल दर्पण पास स्थित वस्तुओं का बड़ा प्रतिबिंब देता है। नीचे दिए गए कूट के माध्यम से सही जवाब का चयन करें। आप सभी को पता है इसका आंसर क्या हो सकता है। इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखेंगे। आइए देखिए, ये जो चार ऑप्शन देंगे इनमें से आपको टिक करना है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी पहला गलत दिया गया है और आर आपका सही है, यानी कथन गलत है, कारक आपका सही है। आइए एक बार पुनः देखते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे ये कह रहा है कि कान, नाक एवं गले के डॉक्टरों द्वारा यहाँ पर देखेंगे उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है, तो यही दोस्तों गलत है। यहाँ पर अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। कौन सा? अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। याद रखेंगे जो कान, नाक और ये जो गला है इसके जो डॉक्टर होते हैं वो सब अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं, जबकि ऊपर जो दिया गया उत्तल दर्पण है, इस वजह से कथन हमारा गलत हो जाएगा। अब देखिए उत्तल दर्पण के बारे में कहा गया कि उत्तल दर्पण पास स्थित वस्तुओं का बड़ा प्रतिबिंब बनाता है, तो ये बिल्कुल सही बात है, तो इसीलिए इसका सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा, यानी ए गलत है, आर सही है। अगला प्रश्न आप सभी के सम्मुख है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है। यहाँ पर आप स्पष्ट देखेंगे नहीं शब्द का प्रयोग किया गया है, तो आप बताएंगे एक तरफ प्रमुख स्थल है, दूसरी तरफ अवस्थिति दी गई है। बताइए दोस्तों इसका सही जवाब क्या होगा। ठीक है, जैसे यहाँ पर देखेंगे ओपेरा हाउस, ओपेरा हाउस आपका सिडनी में, ऑस्ट्रेलिया में, बिल्कुल सही है। काबा मक्का में, ये भी बिल्कुल आपका सही है। ग्रांड कैनॉन अरिजोना, ये भी बिल्कुल आपका सही है। ठीक है, तो ये तीनों ही कथन आपके सही हो जाएंगे। मर्डेका पैलेस मिस्र, ये आपका गलत हो जाएगा। ठीक है, मर्डेका पैलेस मिस्र ये आपका गलत हो जाएगा, क्योंकि जो मर्डेका पैलेस ये मिस्र में नहीं है, ये आपके दोस्तों इंडोनेशिया के जकार्ता में है। कहाँ पर है? आप याद रखेंगे ये इंडोनेशिया के जकार्ता में है, तो इसका ऑप्शन नंबर डी गलत है, बाकी सभी सही सुमेलित हैं। अगला प्रश्न आपके सामने एक और इसी प्रकार का है, कथन एवं कारक के माध्यम से। कथन देखेंगे, आर्गन गैस विद्युत बल्बों में भरी जाती है, कारण इसकी उपस्थिति से तंतु का जीवन काल बढ़ जाता है। तो अब आप यहाँ पर बताएंगे कौन-कौन से कथन सही हैं और कौन-कौन से कथन गलत हैं। ठीक है, ये आपके सामने ऑप्शन है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, यानी ए बी सी डी करके दिया गया। ठीक है, बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। तो दोस्तों याद रखेंगे इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, यानी कथन और कारक दोनों सही हैं और कारक कथन की सही व्याख्या करता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, आइए एक बार पुनः देखते हैं। यहाँ पर देखिए क्या कह रहा है, आर्गन गैस विद्युत बल्ब में भरी जाती है, तो ये क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही बात है। दूसरा कि इसकी उपस्थिति से तंतु का जीवन काल बढ़ जाता है, किसकी उपस्थिति से, आर्गन गैस की उपस्थिति से, तो ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सूर्य का प्रकाश एवं ऊष्मा का स्रोत नाभिकीय संलयन है। दूसरा कथन है कि हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन पर आधारित होती है। बताइए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। तो दोस्त याद रखेंगे ये दोनों ही कथन आपके गलत हैं, पहला भी और दूसरा भी। ठीक है, ये क्यों कथन है गलत है, तो आइए एक एक करके समझेंगे। पहला जो कहा गया है कि निम्नलिखित में से कथनों पर विचार कीजिए तो पहला, सूर्य का प्रकाश एवं ऊष्मा का स्रोत नाभिकीय संलयन है। तो दोस्तों आपको यहाँ पर याद रखना है, माफ कीजिए, इसका जो सही आंसर होगा वो दोनों ही सही हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा, पहला और दूसरा दोनों ही सही होंगे, ठीक है, दोनों ही कथन सत्य है, तो ऑप्शन नंबर सी, ठीक है दोस्तों, याद रखेंगे ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा कि सूर्य का प्रकाश ऊष्मा का जो स्रोत है वो नाभिकीय संलयन पर आधारित है और हाइड्रोजन बम जो कार्य करती है वो नाभिकीय संलयन पर ही कार्य करती है, आधारित है, तो ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन आप देखेंगे, ठीक है, इसमें तीन कथन दिए गए, एक, दो और तीन। पहला है, स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र में जीवन भार का पिरामिड सीधा होता है। दूसरा, घास के मैदान में जीवन भार का पिरामिड सीधा होता है। एक जलीय पारिस्थितिकी तंत्र यानी तालाब में जीव भार का पिरामिड उल्टा होता है। बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। तो दोस्तों आपको बताना है इनमें से कौन कौन से कथन सही हैं। देखिए पहला भी कथन सही है, दूसरा भी कथन सही और तीसरा भी कथन सही। ये आपका पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी विषय है, उससे ये प्रश्न पूछा गया है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न आपके सामने, किसी भी राज्य की विधानसभा में अधिकतम 500 एवं न्यूनतम 60 सदस्य हो सकते हैं, निम्न में से कौन सा राज्य इसके अपवाद है? यानी भारतीय संविधान ये कहता है कि अगर किसी भी राज्य में विधानसभा आपको गठित करनी है तो अधिकतम जो सीटों की संख्या आप रखेंगे वो 500 रखेंगे और न्यूनतम जो सीटें रखी जाएंगी विधानसभा में वो 60 रखी जाएंगी। जैसा कि आप सभी को पता है उत्तर प्रदेश में जो सीटों की संख्या है वो 403 है और ये अधिकतम संख्या भारत में किसी भी राज्य के द्वारा। तो हमसे पूछा कि इसके अपवाद में कौन सा है, यानी ऐसे कौन कौन से राज्य जिनमें विधानसभा की सीटें 60 से कम है। और ये बात जो कही गई है वो आर्टिकल 170 में कही गई है, यानी आर्टिकल 170 में कही गई है। तो ऐसे कई सारे राज्य, जैसे हम गोवा की बात करें तो गोवा में इस समय वर्तमान में 40 सीटें हैं, ठीक है। मिजोरम की बात करें तो मिजोरम में इस समय 40 सीटें हैं। अगर वहीं हम बात करें यहाँ पर सिक्किम की, तो सिक्किम में इस समय जो सीटों की संख्या है वो 32 है। वहीं अगर बात करें त्रिपुरा की, तो त्रिपुरा में इस समय जो सीटों की संख्या है वो आप सभी को पता नहीं होगी कितनी है, कमेंट करके, ठीक है। आप याद रखेंगे इसके अपवाद में आपसे पूछेगी तो इसका जो सही जवाब होगा वो 1 2 3 हो जाएगा, ठीक है। यानी पहला, दूसरा, तीसरा, इन तीनों के ये अपवाद है, इनमें 60 सीटों से कम है। अब त्रिपुरा में आप सभी लोग कमेंट करके बताएंगे कि त्रिपुरा में वर्तमान में कितनी सीटें हैं। ये पता चल गया कि इसका अपवाद नहीं, तो इस समय पता चलता कि इससे ज्यादा सीटें होंगी, तो ऑप्शन नंबर पहला इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से व्यय भारत की संचय निधि पर भारित होते हैं, यानी कौन कौन से जो व्यय हैं वो भारत की संचय निधि पर भारित होते हैं, कमेंट करके बताएंगे। यहाँ पर भी आपके सामने तीन कथन दिए गए एक तरीके से, पहला, दूसरा, तीसरा। पहला है भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की पेंशन, दूसरा भारत के राष्ट्रपति का वेतन, तीसरा है उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की पेंशन। इसका जो सही जवाब होगा वो तीनों ही हो जाएगा, पहला, दूसरा और तीसरा।
ऑप्शन नंबर डी, तीनों ही कथन आपके बिल्कुल सही होते हैं। ठीक है, भारत की संचय निधि पर क्या क्या व्यय होता है, तो ये तीनों जो कथन दिए गए तीनों ही आपके सत्य कथन है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न आप सभी के सम्मुख, अगला प्रश्न आपके सम्मुख है कि सल्तनत काल के निम्नलिखित प्रशासनिक विभागों में से कौन सा एक फिरोज शाह तुगलक से संबंधित नहीं था। दोस्तों दिल्ली सल्तनत में अक्सर ऐसे प्रश्न आपसे पूछे जाते रहते हैं सल्तनत काल में कि कौन सा विभाग किस से संबंधित है या कौन सा विभाग किसने चालू किया था। हमसे पूछा गया कि फिरोज शाह तुगलक से कौन सा विभाग संबंधित नहीं है, तो इसका दोस्तों सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, दीवान ए कोही। जी हाँ दोस्तों, दीवान ए कोही कृषि विभाग के अंतर्गत आता है, यानी कृषि विभाग का जो अधिकारी होता है या कृषि विभाग से संबंधित है उसे दीवान ए कोही कहा जाता है। और इसकी जो स्थापना की थी वो मोहम्मद बिन तुगलक ने की थी। किसने की थी? एम बी डी जिसे कहा जाता है, मोहम्मद बिन तुगलक ने इसकी स्थापना की थी। तो ये आपको याद रखना है, दीवान ए कोही विभाग की स्थापना किसने की थी, तो एम बी डी अर्थात मोहम्मद बिन तुगलक ने की थी। बाकी दीवान बदंगा, दार उल सफा और दीवान ए इस्तिहा, इन तीनों की स्थापना दोस्तों आपके फिरोज शाह तुगलक के द्वारा की गई थी। तो ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न आपके सामने है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित है। यहाँ पर देखिए सही सुमेलित मत पूछा है, इनमें से तीन गलत होंगे, बाकी एक आपका सही सुमेलित होगा। ठीक है, बताइए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा। देखिए विशिष्टाद्वैतवाद की बात की जाए तो इसके जो संस्थापक थे वो रामानुजाचार्य थे, तो ये तो पहला आपका सही हो जाएगा। ठीक है, दूसरे की बात की जाए द्वैतवाद, इसके जो संस्थापक थे वो माधवाचार्य थे, तो ये भी आपका सही हो जाएगा। शुद्धाद्वैतवाद की बात की जाए तो वल्लभाचार्य थे, ये भी आपका सही हो जाएगा। और इस प्रश्न को आप वेरी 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 इंपॉर्टेंट की श्रेणी में आप रखेंगे, क्योंकि ये प्रश्न कई बार एग्जाम में घुमा घुमा के पूछा जाता है और अक्सर ये प्रश्न गलत हो जाता है, तो आप चाहें तो इसको नोट भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्न कथनों पर विचार करें। तीन, यहाँ पर देखिए जो तिरसठवां प्रश्न आपके सामने है और इसमें दो कथन दिए गए हैं कि निम्न में से कौन सा कथन सही है। पहला, मार्कंडेश्वर मंदिर को विदर्भ का खजुराहो भी कहा जाता है। दूसरा, यह मंदिर गुजरात के द्वारका जिले में स्थित है। बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। तो दोस्तों जो पहला कथन है ये तो बिल्कुल सही हो जाएगा कि मार्कंडेश्वर मंदिर को विदर्भ का खजुराहो भी कहा जाता है। ठीक है, अब यहाँ बोला गया कि यह मंदिर गुजरात के द्वारका में स्थित है, तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों ये जो मंदिर है ना मार्कंडेश्वर मंदिर, ये दोस्तों आपके महाराष्ट्र में है। कहाँ पर है? महाराष्ट्र के गढ़चिरौली जिले में वैनगंगा नदी के तट पर स्थित है। तो याद रखेंगे ये महाराष्ट्र में वैनगंगा नदी के तट पर है, वैनगंगा। ठीक है, आपसे पूछ सकता है कि ये किस नदी के तट पर है मार्कंडेश्वर मंदिर, तो ये वैनगंगा नदी के तट पर है। तो ऑप्शन नंबर केवल आपका बी सही होगा, यानी पहला सही है दूसरा गलत है। अगला प्रश्न है कि मध्य भारत में निम्नलिखित पहाड़ियों में से कौन सी एक सबसे पूर्व में स्थित है? बताइए। ये जो आपके सामने चार पहाड़ियां दी गई हैं ए बी सी डी करके, इनमें से सबसे पूर्व में कौन सी है? अक्सर ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, कभी आपसे इस तरीके से दे देगा और आपसे यहाँ पर पूरब से पश्चिम आरोही क्रम या अवरोही क्रम में लगवा सकता है। ठीक है, तो सबसे पूरब में पूछा गया है, सबसे हम पश्चिम से स्टार्ट करेंगे। सबसे पश्चिम में आएंगे आपकी पहले सतपुड़ा, यहाँ पर कौन सी आएंगी ये? सतपुड़ा, आप याद रखते हैं ये सतपुड़ा।
ठीक है, सबसे पहले सतपुड़ा आएंगे, फिर दूसरे नंबर पर कौन सी पहाड़ी आएंगी, उन्हें हम बोलते हैं महादेव। महादेव ये पश्चिम से पूर्व की तरफ जा रहे हैं हम दोस्तों, ठीक है, महादेव पहाड़ियां। तीसरे नंबर की अगर बात की जाए तो तीसरे नंबर पर आपकी आएंगी मैकाल, तीसरे नंबर पर मैकाल। और चौथे नंबर की बात की जाए तो चौथे नंबर पर जो पहाड़ी आएंगी उनको हम बोलेंगे छोटा नागपुर पठार। तो सबसे पूर्व में पूछी गई है, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका, डी इसका सही आंसर होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। अगला प्रश्न आपके सामने, तो इस प्रकार याद रखेंगे इस प्रश्न का जो सही जवाब था वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है, कि सबसे पूर्व में आपके छोटा नागपुर पठार आएगा या पहाड़ियां आएंगी। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है। आपको इतना याद रखना है कि किसमें नहीं पूछा गया है, किसमें पूछा गया है, किसमें नहीं है। एक तरफ कोयला क्षेत्र और दूसरी तरफ अवस्थिति पूछे गए। ऐसे भी प्रश्न आपको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रेणी में आपको याद रखना है कि इस तरीके के प्रश्न आपके पूछे जाते रहते हैं। तो यहाँ पर आपसे पूछा कौन सा सही सुमेलित नहीं है। सबसे पहले तलचीर की बात करेंगे, ये महानदी घाटी में बिल्कुल सही है ये, ठीक है, तलचीर। दूसरा आपका कर्णपुरा दामोदर घाटी में, ये भी बिल्कुल सही है। सिंगरौली की बात की जाए दोस्तों, यहाँ पर सिंगरौली दिया है, तो ये भी दोस्तों आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। देखिए सिंगरैनी दिया है यहाँ पर, माफ कीजिए सिंगरैनी, सिंगरैनी कहाँ पर है, गोदावरी घाटी में। एक दिया आपका सिंगरौली, सिंगरौली नर्मदा घाटी में दे रहा है, यही आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। सिंगरौली नर्मदा घाटी में नहीं होगा, सिंगरौली आपका सोन घाटी में होगा, ठीक है। सिंगरौली कौन सी घाटी में होगा, तो आपको याद रखना दोस्तों सिंगरौली आपका सोन घाटी में होगा। तो ऑप्शन नंबर डी गलत है, बाकी तीनों सही सुमेलित हैं। आप चाहें तो इन चारों प्रश्नों को आप शॉर्ट नोट्स में नोट कर सकते हैं। आप क्या करें, जब भी वीडियो देखें कॉपी पेन लेकर बैठा करें, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगता है, जो आप पे नहीं आता है, लगता है कि ये प्रश्न उम्मीद से है, आप उसे नोट करते जा करें। जैसे मैं यहाँ पर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लिख देता हूँ, ऐसे प्रश्नों को आप नोट कर लिया करें और उनको एक शॉर्ट नोट्स बनाकर अध्ययन कर सकते हैं। अगला प्रश्न आप सभी के सम्मुख होगा। देखिए प्रश्न क्या कह रहा है, प्रश्न है कि निम्न पर विचार कीजिए, पाबना विद्रोह, संताल विद्रोह, ताना भगत आंदोलन और एका आंदोलन। ये भी प्रश्न आप मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्नों की श्रेणी में रख सकते हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन की श्रेणी में रख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इनका कालक्रम आपसे पूछ सकता है, घटते घटनाओं का कालक्रम आपसे पूछा गया है। चलिए इनको कालक्रम के आधार पर व्यवस्थित करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे पाबना विद्रोह की, कि पाबना जो विद्रोह हुआ था ये कब हुआ था, तो दोस्तों याद रखेंगे पाबना विद्रोह आपका अठारह सौ तिहत्तर में हुआ था। कब हुआ था? अठारह सौ तिहत्तर में हुआ था और ये लगभग आपका पिचासी तक चला था, 85। दूसरा विद्रोह आपका संथाल विद्रोह, एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि संथाल विद्रोह कब हुआ था, तो ये 1855 से लेकर छप्पन के आसपास ये प्रारंभ हुआ है। ताना भगत आंदोलन की बात की जाए तो ताना भगत आंदोलन आपका 1914 में प्रारंभ हुआ था। और एका आंदोलन की बात की जाती है दोस्तों, उत्तर प्रदेश से जुड़ा हुआ है एका आंदोलन, इसीलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक आंदोलन 1922 में हुआ था। तो अब आप इसको क्रम से लगा सकते हैं। तो सबसे पहले आपका आएगा संथाल आंदोलन। आप देख सकते हैं इसमें सबसे पहले क्या आएगा, संथाल आंदोलन आएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर दो जिसमें आ रहा होगा। देखिए चार आ रहा है, ये गलत हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा। पहले आपका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है, दो एक तीन चार, ऑप्शन नंबर डी। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीन कथन दिए गए, उपयुक्त में से कौन कौन से सत्य हैं वो आपको बताने हैं।
ठीक है, बताइए। पहला है मोतीबंद डेल्टा बंगाल डेल्टा का उपविभाग है। दूसरा है टेलीग्राफिक पठार उत्तर अटलांटिक कटक का हिस्सा है। तीसरा है मानव गतिविधियों से परिवर्तित पर्यावरण एंथ्रोपोजोनिक पर्यावरण कहलाता है। बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? जी मित्रों बताइए, सही जवाब होगा दोस्तों पहला भी कथन सही है, दूसरा भी सही है और तीसरा भी सही है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा? डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न आपके सामने है, नीचे दो कथन दिए गए, एक कथन और एक कारक, इसके आधार पर आप जवाब देंगे। कथन कहता है कि सुई चुभाने पर मस्तिष्क दर्द महसूस कर, नहीं करता, यानी कह रहा है कि अगर किसी व्यक्ति के सुई चुभाई जाती है तो मस्तिष्क दर्द को महसूस नहीं करता। कारण है कि मस्तिष्क में दर्द ग्राहिकाओं का अभाव होता है। बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। कथन और कारक दोनों ही सही है कि सुई चुभने पर मस्तिष्क दर्द महसूस नहीं करता। ठीक है, याद रखेंगे सुई चुभने पर मस्तिष्क दर्द महसूस नहीं करता क्योंकि मस्तिष्क में दर्द ग्राहिकाओं का अभाव होता है। तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ऐसे प्रश्न आप याद रखा करें, ऐसे प्रश्न एग्जाम में आपके पूछे जाते रहते हैं। प्रश्न अगला आपके सामने है कि निम्नलिखित में से किस एक को फल शर्करा भी कहा जाता है? बताइए किसको फल शर्करा भी कहा जाता है? याद रखेंगे जो फ्रक्टोज है इसे फल शर्करा भी कहा जाता है, जो मीठे स्वाद के कारण इसको जाना जाता है। ठीक है, क्योंकि जो फ्रक्टोज को फलों का शर्करा भी कहा जाता है, फ्रक्टोज फलों को मीठा करने के लिए जाना जाता है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न आपके सामने, उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं? यहाँ पर दो कथन दिए गए हैं, पहला आपके सामने ये वाला है और दूसरा आपके सामने ये। देखिए पहला है वे वन भूमध्य रेखा के आसपास विस्तृत होते हैं। किसकी बात हो रही है? उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों की। दूसरा, इन वनों में पृथ्वी के सभी पारिस्थितिकी तंत्रों में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। अब आप बताएंगे कौन से कथन सही है। तो दोस्त याद रखेंगे यहाँ पर दोनों ही कथन बिल्कुल आपके सत्य हैं कि ये जो वन होते हैं उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, ये भूमध्य रेखा के आसपास पाए जाते हैं और इनमें सर्वाधिक जैव विविधता भी पाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, ग्रीन मफलर से तात्पर्य क्या है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों ये, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रेणी में आता है कि ग्रीन मफलर क्या है या ग्रीन मफलर से तात्पर्य क्या है। याद रखें दोस्तों, ये ध्वनि प्रदूषण को नियंत्रित करने वाले हरे पौधे होते हैं, जैसे हम ग्रीन मफलर के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, वेरी वेरी एक पोषक संबंधी विकार है जो होता है, बताइए। वेरी वेरी आपने बीमारी देखी होगी, एक भयंकर बीमारी होती है वेरी वेरी, जो एक विकार है, बताइए किसके कारण होता है। तो दोस्तों याद रखेंगे वेरी वेरी बीमारी थायमीन की कमी से होता है। विटामिन आपने सुना होगा, थायमीन की कमी से होता है। ठीक है, तो इसका जो विटामिन है आप कमेंट करके बताएंगे। अभी ऊपर हमने डिस्कस किया था कि बेरी बेरी नामक बीमारी कौन सी विटामिन की कमी से होती है। तो आप याद रखेंगे वेरी वेरी जो विटामिन बी वन होता है उसकी कमी से वेरी वेरी नामक बीमारी होती है, जिसका जो रासायनिक नाम उसे हम थायमीन कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न यहाँ पर प्रमुख संसाधन दूसरी तरफ अवस्थिति दी गई है। आप यहाँ पर बताएंगे कि इनमें से कौन से सही सुमेलित हैं? सेवेंटी थ्रीवा प्रश्न है कि इनमें से कौन से सही सुमेलित हैं, बताइए। इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रेणी में आएगा दोस्तों, बताइए फटाफट इसका सही जवाब क्या होगा। पहला दिया गया राष्ट्रीय मानसिक विकलांग संस्थान, तो ये आपके सिकंदराबाद में, ये दोस्तों आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। दूसरा राष्ट्रीय दृष्टिहीन संस्थान, ये आपका हैदराबाद में, ये भी बिल्कुल आपका, सॉरी देहरादून में, ये भी सही है। राष्ट्रीय अस्थि रोग विकलांग, ये आपके कोलकाता में, ये भी बिल्कुल सही है। तो तीनों के तीनों कथन आपके सही सुमेलित हैं, ऑप्शन नंबर इसका डी सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसी क्रम में बढ़ेंगे अगले प्रश्न की। प्रश्न पूछा है कि निम्न पर विचार कीजिए, एक तरफ दिल्ली कॉलेज, मेयो कॉलेज और हिंदू कॉलेज, इनको स्थापना का सही क्रम आपसे पूछा है। यहाँ पर बात करेंगे सबसे पहले दिल्ली कॉलेज की, फिर उसके बाद आपके मेयो कॉलेज की और उसके बाद आपके हिंदू कॉलेज की। दिल्ली कॉलेज की जो स्थापना होती है दोस्तों वो 1824 में होती है। आप इनकी डेट भी याद रखते चलें। अगर मेयो कॉलेज की बात की जाए तो इसकी जो स्थापना होती है वो 1875 में होती है मेयो कॉलेज की स्थापना। और हिंदू कॉलेज की अगर बात की जाए, जैसे हम कलकत्ता वाले हिंदू कॉलेज की बात हो रही है, यहाँ पर बीएचयू की नहीं बात हो रही, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की बात नहीं हो रही जो 1916 में मदन मोहन मालवीय के द्वारा खोला गया, यह बात हो रही है कलकत्ता में जो हिंदू कॉलेज खोला गया था उसकी। तो ये जो स्थापित हुआ था वो 1817 में हुआ था। अब आप इसका क्रम लगा सकते हैं, सबसे पहले आपका कौन सा आएगा, तो याद रखें दोस्तों सबसे पहले आपका आएगा 1817, ऑप्शन नंबर 3, उसके बाद ऑप्शन नंबर 1 और उसके बाद ऑप्शन नंबर 2, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब हो जाए। ठीक है, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है ये भी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यहाँ पर दो कथन दिए गए हैं और आपको सही कथन टिक करने हैं। अमलैंड शब्द का अर्थ नगर का प्रतिवेशी होता है। दूसरा, अमलैंड को हिनर सॉरी हिनटरलैंड भी कहा जाता है। बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। तो दोस्त याद रखेंगे इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। पहला और दूसरा दोनों ही कथन आपके सही है, तो ऑप्शन नंबर सी। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। नीचे दो कथन दिए गए जिनमें से एक को अभिकथन एवं दूसरे को कारक कहा गया है। कथन कह रहा है कि सिलिकॉन एक अर्धचालक है। कारण है सिलिकॉन की विद्युत चालकता अचालकों की अपेक्षा बहुत अधिक परंतु चालकों की अपेक्षा बहुत कम होती है। बताइए इनमें से कौन से कथन सही है। इसका दोस्तों जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ए और आर दोनों सही हैं, आर एक ही सही व्याख्या करता है। याद रखेंगे सिलिकॉन एक अर्धचालक है। दूसरा है सिलिकॉन की विद्युत चालकता अचालकों की अपेक्षा बहुत अधिक परंतु चालकों की अपेक्षा बहुत कम होती है। अगला प्रश्न आपके सामने कि महासागर का वह क्षेत्र जहां गहराई के साथ साथ लवणता तीव्र गति से बढ़ती है क्या कहलाती है। याद रखेंगे दोस्तों ऐसे क्षेत्र को हेलोक्लाइन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब होगा कि एक ऐसा क्षेत्र महासागर का जहां पर लवणता के साथ साथ गति भी बढ़ती हो या गहराई के साथ तीव्रता भी बढ़ती है, तो ऑप्शन नंबर बी हेलोक्लाइन कहा जाता है।
अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न आप सभी के सम्मुख है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन एक बम्बई त्रिमूर्ति के रूप में नहीं जाने जाते? बताइए इनमें से कौन मुंबई की त्रिमूर्ति के रूप में नहीं जाने जाते? तो इसका सही जवाब होगा option number B, GD Deshmukh. जी हाँ मित्रों, जीडी देशमुख को इसके अंतर्गत शामिल नहीं किया जाता है। बाकी देखें कौन कौन, फिरोज शाह मेहता, के टी तेलंग और बदरुद्दीन तैयब जी, ये तीनों ही आते हैं। यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर बी दिया गया जीडी देशमुख, इनको इनके अंतर्गत शामिल नहीं किया जाता। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। यहाँ पर कौन सही सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। आप एक नजर में ध्यान रखेंगे कौन सही सुमेलित नहीं है। एक तरफ चारागाह यहाँ पर हिल स्टेशन दिए गए, दूसरी तरफ अवस्थिति उनकी दी गई है। कौन सा सही सुमेलित नहीं है? सबसे पहले बात करेंगे बन्नी चारागाह की, तो बन्नी चारागाह आपका गुजरात में बिल्कुल सही आंसर होगा। बग्याल चारागाह की बात की जाए तो आपके उत्तराखंड में, ये भी आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। खज्जियार चारागाह की बात की जाए तो ये दोस्तों आपका गलत हो जाएगा। ठीक है, खज्जियार चारागाह आपका सिक्किम में नहीं है, खज्जियार चारागाह आपका हिमाचल प्रदेश में है, जिसे हम एचपी कहते हैं, हिमाचल प्रदेश में है। पहलगाम की बात की जाए तो ये जम्मू एंड कश्मीर में है, तो ये भी बिल्कुल सही होगा। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ये आपका सुमेल नहीं था, खज्जियार ये आपके हिमाचल प्रदेश में है। एट्टीवा प्रश्न है, एक कारक और दूसरा कथन दिया गया है। सबसे पहले कथन की बात करेंगे। कथन कराए, सोडियम धातु को केरोसिन तेल में सुरक्षित रखा जाता है, कारण है सोडियम वायु में बहुत क्रियाशील हो जाता है। अब इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आप सभी को पता होना चाहिए कि सोडियम को केरोसिन के तेल में रखा जाता है। क्यों रखा जाता है? क्योंकि ये वायु में बहुत क्रियाशील हो जाता है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न आपके सामने, एक राष्ट्रीय पादप आनुवांशिकी संस्थान ब्यूरो स्थित है, बताएंगे राष्ट्रीय पादप आनुवांशिकी संस्थान ब्यूरो अवस्थित है। दोस्तों इसका जो सही जवाब होगा कि the national bureau of plants genetics resource in situation in New Delhi. तो इसका सही जवाब क्या हो गया? Option number A, New Delhi में। जी हाँ दोस्तों, राष्ट्रीय पादप आनुवांशिकी संस्थान का जो ब्यूरो है या जो हेडक्वार्टर है उसे हम नई दिल्ली में स्थापित किया है, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है कि भारत में तेल और प्राकृतिक गैसों की खोज एवं विकास को आगे बढ़ाने हेतु निम्न में से किस तेल एवं प्राकृतिक गैस आयोग स्थापित किया गया था? तो दोस्तों याद रखेंगे इसका सही जवाब होगा 1956 में। जी हाँ दोस्तों, 1956 में इसकी स्थापना की गई थी, तो ऑप्शन नंबर ए। इसी क्रम में अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। 83वां प्रश्न आप सभी के सम्मुख है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित है। यहाँ पर आपसे सही सुमेलित पूछा गया है। एक तरफ रचना, दूसरी तरफ लेखक दिए गए हैं। बताइए इनमें से कौन सही सुमेलित है। तबकाते अकबरी, तो ये दोस्तों गलत हो जाएगा, तबकाते अकबरी गलत है। दूसरा यामिनी, ये भी गलत है। ओ माफ कीजिए एक बार, यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर 1 2 3 4 यानी ए बी सी डी करके दिया गया है। तो इसका जो सही जवाब होगा, आपसे पूछा कौन सही सुमेलित है, तबकाते अकबरी निजामुद्दीन की, ये बिल्कुल सही है। दूसरा तारीख यामिनी अल उतबी की, ये भी बिल्कुल सही है। तारीख फिरोज शाही जियाउद्दीन बर्नी, ये भी बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा। माफ कीजिए, इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी होगा। ठीक है, ये तीनों ही आपके सही सुमेलित दिए गए हैं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे।
इस प्रकार से देखिए एक और कथन है, कथन और कारक के माध्यम से। कथन, धन विधेयक केवल लोकसभा में ही पेश किया जाता है या प्रस्तुत किया जाता है। दूसरा है कारक के संविधान का अनुच्छेद 109 का क्लॉज वन यह निर्धारित करता है कि धन विधेयक राज्यसभा में पुनर्स्थापित नहीं किया जाएगा। अब आप बताएँगे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। ठीक है, इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो क्या होगा? कथन और कारक दोनों सही है, क्या सही है? तो दोस्त याद रखेंगे ये कथन और कारक दोनों सही हैं और कारण कथन की सही व्याख्या करता है, अर्थात आर ए की सही व्याख्या करता है। याद रखना कि धन विधेयक केवल केवल लोकसभा में प्रस्तुत या प्रस्तावित किया जाता है और संविधान के आर्टिकल 109 क्लॉज वन के में यह कहा गया है कि धन विधेयक राज्यसभा में पुनः स्थापित नहीं किया जाएगा। ऑप्शन नंबर ए। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। यहाँ पर दो कथन दिए गए हैं। पहला कथन कहता है कि मेरियाना या चैलेंजर सर्वाधिक गहरी महासागरीय गर्त है, यह प्रशांत महासागर में अवस्थित है। तो दोस्त आप सभी को पता होना चाहिए, ये प्रश्न बिल्कुल सही है, दोनों के दोनों कथन आपके सही हो जाएँगे कि मेरियाना ट्रेंच या मेरियाना जो गर्त है वो सबसे गहरी गर्त है और ये प्रशांत महासागर में स्थित है। और इसकी जब आपसे अनुमानित गहराई पूछी जाती है तो आप अनुमानित गहराई भी याद रख सकते हैं। इसकी जो अनुमानित गहराई है ये आपकी इतने मीटर है। कितने मीटर है तो आप याद रखेंगे एक लाख दस हजार तीन सौ तैतीस मीटर इसकी गहराई है जो प्रशांत महासागर में है। अगला प्रश्न है, शाहजहां द्वारा ईरानी फारसी पद्य शैली के किस कवि को राजकवि नियुक्त किया था? याद रखेंगे शाहजहां ने किस व्यक्ति को जो ईरानी फारसी पद्य शैली के विकास के लिए जाना जाता है, उसके उत्थान के लिए जाना जाता है, को अपना राजकवि नियुक्त किया था? तो उस व्यक्ति का नाम था Kalim. Option number D, option number D इसका सही जवाब होगा। उस व्यक्ति का नाम था कलीम। ठीक है, तो याद रखेंगे ऑप्शन नंबर डी। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न आप सभी के सम्मुख, अगला प्रश्न आपके सामने है कि वायुमंडलीय दृष्टि ब्रह्म मृग रीचिका की व्याख्या किस एक सिद्धांत के आधार पर की जाती है? ऑप्शन आपके सामने है, इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। यह दोस्तों आप याद रखेंगे वायुमंडलीय दृष्टि ब्रह्म मृग मरीचिका की व्याख्या किस सिद्धांत के आधार पर की जाती है? तो प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन के आधार पर। इसी क्रम में एक और विज्ञान का प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर तीन कथन दिए गए हैं। पहला कथन है कि प्रकाश के रंग का निर्धारण उसकी तरंग दैर्ध्य से होता है। दूसरा, पराश्रव्य ध्वनियों की आवृत्ति दो सॉरी बीस हजार हर्ट्ज से अधिक होती है। कथन तीसरा कि ऊर्ध्वपातन की प्रक्रिया द्वारा मिट्टी के घड़े में जल ठंडा रहता है। तो यहाँ पर जो तीन कथन दिए गए आपको बताना है कौन कौन से कथन सही है। ठीक है, इसका जो दोस्तों सही जवाब होगा, पहला कथन बिल्कुल आपका सही है, दूसरा कथन बिल्कुल आपका सही है, तीसरा कथन बिल्कुल सही है। तो तीनों के तीनों कथन आपके सॉरी माफ कीजिए, यहाँ पर जो इसका आपसे पूछा गया कि कौन कौन से कथन सही है, ठीक है, उपयुक्त में से सत्य कथन की पहचान करनी है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर पहला और दूसरा हो जाएगा। पहला और दूसरा दोनों ही कथन सही है, तीसरा गलत है। अब तीसरा गलत क्यों है? तो यहाँ पर देखिए, ऊर्ध्वपातन की प्रक्रिया द्वारा मिट्टी के घड़े में जल ठंडा रहता है, तो ये दोस्तों गलत हो जाएगा। जब यहाँ पर होना चाहिए कि वाष्पीकरण प्रक्रिया के द्वारा, ऊर्ध्वपातन की जगह क्या होना चाहिए, वाष्पीकरण प्रक्रिया के द्वारा मिट्टी के घड़े में जल ठंडा रहता है। तो इस प्रकार ऑप्शन नंबर तीसरा गलत हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जनसंख्या के पिरामिड में कौन सा समूह कार्यशील जनसंख्या के रूप में वर्गीकृत किया गया है? यह जनसंख्या एवं नगरीकरण का प्रश्न है, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्नों की श्रेणी में आएगा और आप सभी को पता है जनसंख्या से पांच से छह प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसका जो सही जवाब होगा कि सर्वाधिक कार्यशील जनसंख्या कौन से कौन से वर्ग के भीतर आती है, इसका सही जवाब होगा कि सबसे जो अधिक कार्यशील जनसंख्या है वो आपकी पंद्रह से चौसठ वर्ष के बीच आती है, तो ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है कि लाइकेन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और दिए गए कोड के माध्यम से सही जवाब दीजिए। यहाँ पर दो कथन है, ये वायु प्रदूषण के जैव सूचक हैं, ये नगरों के समीप नहीं पाए जाते। तो ऑप्शन नंबर इसका सी सही आंसर हो जाएगा, दोनों के दोनों कथन सही हैं। ये जो लाइकेन होते हैं दोस्तों, ये वायु प्रदूषण के जैव सूचक होते हैं और ये नगरों के अधीन नहीं पाए जाते, अर्थात नगरों के समीप नहीं पाए जाते। इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक को राज्यसभा द्वारा अधिकतम रोका जा सकता है। अगर कोई विधेयक लोकसभा पारित कर देती है तो वो विधेयक राज्यसभा के पास जाता है और राज्यसभा उस विधेयक को कम से कम कितने दिन तक अपने पास, अधिकतम कितने दिन तक रोक सकती है? तो दोस्त याद रखना है, अधिकतम वो अपने पास चौदह दिन तक रोक सकती है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा। अगर चौदह दिन के बाद वो इसको रिटर्न नहीं करती तो वो चीज पारित मानी जाएगी। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे। बानवे में प्रश्न, बानवे में प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर भी देखिए दो कथन दिए गए हैं। पहला कथन है कि जैव मंडलीय पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रभाव एक दिशीय होता है। कथन सेकंड, ऊर्जा का प्रभाव अजैविक प्रणाली से जैविक प्रणाली की दिशा में होता है। तो दिए गए कूट के माध्यम से सही जवाब देना है। पहला कथन भी आपका सही हो जाएगा और दूसरा कथन भी सही हो जाएगा कि जैव मंडलीय पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रभाव हमेशा एक दिशा ही होता है। ऊर्जा का प्रभाव जैविक अजैविक की प्रणाली से जैविकी प्रणाली की दिशा में होता है। तो इस प्रकार दोनों कथन सही है। अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, शेख निजामुद्दीन औलिया चिश्ती संप्रदाय के प्रमुख सूफी संत थे। दूसरा, इनका जन्म बदायूं में हुआ। और तीसरा, इन्हें महबूब ए इलाही भी कहा जाता है। तीन कथन दिए गए हैं और तीनों के तीनों कथन इनके सही हैं। शेख निजामुद्दीन औलिया चिश्ती संप्रदाय के प्रमुख सूफी संत हैं, इनका जन्म बदायूं में हुआ, ये भी सही है, और इनको महबूब ए इलाही कहा जाता है, ये भी बिल्कुल सही है। तो तीनों ही कथन सत्य हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सी एक अंडमान निकोबार द्वीप समूह की मूल निवासी नहीं है? यानी वो जनजाति अंडमान निकोबार द्वीप समूह की मूल निवासी जनजाति नहीं है, बताइए। इसका जो सही जवाब होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, रेंगमा। जी हाँ दोस्तों, रेंगमा अंडमान निकोबार की मूल निवासी नहीं है। रेंगमा जनजाति नागालैंड में पाई जाती थी। कहाँ पर? याद रखेंगे ये दोस्तों बेसिकली जो मूल निवासी हैं ये नागालैंड के हैं, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, कभी कभी ये आसाम में भी आपको देखने को मिल सकती है। ठीक है, आसाम वाले भाग में भी आपको कहीं कहीं देखने को मिल जाएगी। तो नागालैंड एवं आसाम में पाई जाती है, तो इस प्रकार ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? यहाँ पर आप देखेंगे नहीं शब्द का प्रयोग किया गया है, बताइए कौन सही सुमेलित नहीं है। यहाँ पर दर्रे दिए गए और एक तरफ राज्य दिया गया। बोमडिला दर्रे की बात की जाएगी दोस्तों, यहाँ पर जो बोमडिला दर्रा दिया गया है आपके अरुणाचल प्रदेश में, ये बिल्कुल सही है। नाथुला दर्रे की बात की जाएगी तो नाथुला दर्रा दोस्तों मेघालय में नहीं है, नाथुला दर्रा आपका सिक्किम राज्य में है। कौन से राज्य में है? तो दोस्तों आप सभी को याद रखना है कि जो नाथुला दर्रा है ये सिक्किम राज्य में है, तो यही गलत था। जेलेपला दर्रा सिक्किम में, ये आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। और मुंगलिंग दर्रा आपका उत्तराखंड में, ये भी सही हो जाएगा। उत्तराखंड में दो दर्रे और पाए जाते हैं, एक का नाम है माना दर्रा, ठीक है, ये भी उत्तराखंड में, और दूसरे का नाम है नीति दर्रा। तो ये भी दर्रे आपके उत्तराखंड में ही पाए जाते हैं। अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। ये मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्नों की श्रेणी में दोस्तों आता है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन की श्रेणी में आता है। गांधी सागर बांध, राणा प्रताप सागर बांध और जवाहर सागर जल विद्युत परियोजना उपयुक्त में से चंबल नदी पर स्थित है। तो दोस्तों याद रखेंगे ये जो तीन परियोजना देंगे तीनों के तीनों आपकी चंबल नदी पर स्थित हैं, तीनों के तीनों आपकी चंबल नदी पर स्थित हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे। अगला प्रश्न आप सभी के प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस धातु का प्रयोग धब्बा रहित स्टील बनाने हेतु लोहे के साथ होता है? बताइए कौन सी ऐसी एल्युमिनियम या कौन सी ऐसी धातु है? तो ऑप्शन आपके सामने है, इसका सही जवाब होगा क्रोमियम। ठीक है दोस्तों, क्रोमियम का जो प्रयोग है वो धब्बा रहित स्टील बनाने के साथ प्रयोग में किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्नों की श्रेणी में आता है। एक तरफ आपके दिए गए प्रमुख संसाधन और दूसरी तरफ दी गई उनकी अवस्थिति। सबसे पहले बात करेंगे केंद्रीय शुष्क भूमि कृषि अनुसंधान संगठन की। इसका जो स्थान है वो कहाँ पर है? तो दोस्तों इसका स्थान है आपका हैदराबाद में, यानी पहले का आपका दूसरा सही सुमेलित हो जाएगा। ठीक है, दूसरा आपका है राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान, तो राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान आपका जयपुर में, यानी दूसरे का आपका पहला सही हो जाएगा। Central food technology research institute, इसका जो सही जवाब होगा ये आपके मैसूर में हो जाएगा। ठीक है, और बचा आपका सल के वानिकी राष्ट्रीय शोध केंद्र, ये आपका वाराणसी हो जाएगा। तो इसका जो सही जवाब होगा आप इस ऊपर कोड के माध्यम से देख सकते हैं। इसमें आएगा सबसे पहले आएगा दो एक चार तीन, दो एक चार तीन। आइए कोड देखते हैं, दो एक चार तीन, ऑप्शन नंबर ए आप देखेंगे दो एक चार तीन। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे।
अब यहाँ पर देखिए ये प्रश्न जो आपका दिया गया ये किसका प्रश्न है? ये दोस्तों आपका एक तरीके से मैथ का प्रश्न आ गया है कि किसी परीक्षा में उत्तीर्ण हुए लोगों में स्मिता का ऊपर से कितना, ऊपर से छब्बीसवां स्थान तथा नीचे से उनतीसवां स्थान है। छह छात्रों ने परीक्षा छोड़ दी और पांच छात्र उसमें अनुत्तीर्ण रहे। कक्षा में कुल कितने छात्र हैं? इस प्रकार के भी प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। इसका सही जवाब होगा कक्षा में पचपन छात्र हैं। ठीक है, कितने? पचपन छात्र हैं। ठीक है दोस्तों, अब मैंने अभी आपको यहाँ बता दिया, आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, अन्यथा हम अलग से रीजनिंग के प्रश्नों को अलग से सॉल्व किया करेंगे। ठीक है, रीजनिंग की क्लासें अलग से हम चलाएंगे। आइए इस प्रश्न को सॉल्व करते हैं। यहाँ पर देखा आपसे लुप्त पद पूछा गया है, आपको पता चल जाएगा किस प्रकार के प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे चार दो, देखिए या तो इसको इस तरीके से सॉल्व किया जाता है या फिर इनको इस तरीके से सॉल्व किया जाता है। यहाँ पर आप बताएंगे इसका जो सही जवाब होगा वो क्या होगा। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। देखिए चार का वर्ग आप करेंगे, चार का वर्ग कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, दो का वर्ग चार हो जाएगा और एक का वर्ग कितना होगा, एक होगा। इन सबको आप ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वन हो जाएगा। बिल्कुल सही है। इसी प्रकार आप यहाँ पर क्या करेंगे, पांच का वर्ग देखिए पच्चीस हो जाएगा, तीन का वर्ग नौ हो जाएगा और आठ का वर्ग आपका चौंसठ हो जाएगा। जब आप इन तीनों को ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा, नाइन्टी एट हो जाएगा। इसी प्रकार आपको क्या करना है, छह का वर्ग आप करोगे देखिए छत्तीस हो जाएगा, सात का वर्ग आप करोगे यहाँ पर उनचास हो जाएगा, ठीक है, और तीन का वर्ग करोगे तो ये नौ हो जाएगा। जब हम इसको ऐड करेंगे तो इसका सही जवाब होगा नाइन्टी फोर। इसको जब आप ऐड करेंगे तो इसका सही जवाब होगा नाइन्टी फोर। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन कीजिए। ठीक है, देखिए यहाँ पर सही विकल्प का अर्थ होगा कि एक तरफ दिया गया महासागर, फिर प्रशांत महासागर, दिया द्वीप, तो उसके बाद आपका क्या है, देखिए महासागर में प्रशांत महासागर आ जाएगा। और द्वीप की अगर बात की जाए दोस्तों तो इसका जो सही जवाब होगा द्वीप के माध्यम से, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए ग्रीनलैंड। देखिए नीदरलैंड देश का नाम है, आयरलैंड देश का नाम है, न्यूजीलैंड देश का नाम है, जबकि ग्रीनलैंड एक द्वीप का नाम है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए। महासागर, प्रशांत महासागर एक महासागर का नाम है, ऐसे ही ग्रीनलैंड एक द्वीप का नाम है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, बाकी देखिए रीजनिंग के जितने भी सवाल हैं इनके ऊपर हम अलग से एक स्पेशल वीडियो बना दिया करेंगे। अब आगे से हम क्या करेंगे, जैसे एक सौ चालीस प्रश्न आप सभी को पता है आपके आर ओ के जीएस वाले खंड में आते हैं, इसमें से दो प्रकार से प्रश्न आते हैं, लगभग पंद्रह से सत्रह प्रश्न आपके किसके आते हैं, रीजनिंग और मैथ के आ जाते हैं। और उसके बाद जो बचे कुछ लगभग एक सौ बीस प्रश्न होते हैं वो आपके जीएस यूपी करंट अफेयर के आते हैं। तो एक सौ बीस प्रश्नों की तो एक अलग से वीडियो बना दिया करेंगे और बचे हुए पंद्रह से सत्रह प्रश्नों का एक अलग से वीडियो बना दिया करेंगे, जिससे कि आप जीएस के लिए एक अलग सेपरेट वीडियो हो जाएगी और रीजनिंग के लिए एक सेपरेट वीडियो हो जाएगी, जिससे कि आपको समय भी खराब नहीं होगा। तो आज की वीडियो में हम केवल केवल जीएस के प्रश्नों को कवर करेंगे, बचे हुए प्रश्नों को हम अलग से एक सेपरेट वीडियो रीजनिंग का बना देंगे। तो आइए मित्रों आज के जीएस के प्रश्नों को केवल सॉल्व करते चलेंगे, जितने भी जीएस के प्रश्न होंगे हम उन सबको एक साथ सॉल्व करते चलेंगे। ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे सब, अ, उसी प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं। चलिए यहाँ पर देखिए कैलेंडर का है, यहाँ से आइए यूपी स्पेशल के कुछ प्रश्न आपके सामने एक सौ ग्यारह से। ठीक है, चलिए यहाँ पर आप देखेंगे एक सौ ग्यारहवां प्रश्न आपके सामने है और प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित, अ, सॉरी उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जिलों में से कौन सा एक नगरीय जनसंख्या की दृष्टि से न्यूनतम है।
यानी नगरीय जनसंख्या की दृष्टि से आपसे न्यूनतम पूछा है तो ऑप्शन नंबर श्रावस्ती हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर श्रावस्ती होगा। अगला निम्नलिखित में से किस एक की स्थापना सबसे बाद में हुई है? बताइए। इनमें सबसे बाद में जो स्थापना हुई है वो किसकी हुई है? इनकी डेट पता हो तभी तो हम बता पाएंगे कि किसकी स्थापना पहले किसकी स्थापना बाद में हुई है। आइए एक एक करके बात करेंगे। भारतीय औद्योगिक वित्त निगम की, तो भारतीय दोस्तों इसको बोला जाता है I F C I. क्या बोला जाता है? I F C I. और इसकी जो स्थापना होती है वो 1948 में होती है। दूसरे की बात करेंगे भारतीय औद्योगिक ऋण एवं निवेश निगम, इसको बोला जाता है दोस्तों शॉर्ट में आपने नाम सुना होगा आई सी आई सी आई। और आई सी आई सी आई की जो स्थापना होती है वो 1955 में होती है। तो हम इधर देख लेते हैं 1955। तीसरी की बात करें राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक, जिसे हम बोलते हैं I D B I, ठीक है, I D B I. अब इनके फुल फॉर्म भी आपसे पूछ लेता है, ठीक है। जैसे सबसे पहले I F C I की पूछी जाती है पहली वाले की I F C I, तो इसको हम जब फुल फॉर्म पढ़ेंगे तो इसको कहते हैं industrial financial corporation of India. वहीं हम आई सी आई सी की बात करें तो उसको कहते हैं industrial credit and investment corporation of India. अगर I D B I की बात की जाए तो इसको बोलते हैं industrial development bank of India. वहीं बात करेंगे भारतीय औद्योगिक विकास बैंक, ठीक है, सॉरी माफ कीजिए, तीसरे की हमने डेट नहीं लिखी, इसकी जो स्थापना हुई थी वो 1964 में हुई थी, 1964 में। और इसकी अगर बात की जाए इसकी स्थापना 1982 में हुई थी, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं? नाबार्ड बोलते हैं इसको। भारतीय औद्योगिक विकास बैंक को हम क्या बोलते हैं? नाबार्ड कहा जाता है। और कई बार पूछा गया नाबार्ड की स्थापना कब हुई, याद रखें नाबार्ड की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में हुई। तो सबसे बाद में जो इसमें स्थापना हुई आप देख सकते हैं किसकी हुई है, तो ऑप्शन नंबर इसका जो सही जवाब होगा वो आपको बता देंगे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। तो सबसे बाद में जो दोस्तों इसकी स्थापना होती है वो उन्नीस सौ बयासी वाले की होती है, ठीक है, बाकी तो सब पहले थी आ जाती है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर, माफ कीजिए ये जो प्रश्न है इसकी आपने डेट आगे देख ली और इसका जो सही जवाब होगा आप बताएंगे, इसका सही जवाब होगा सबसे बाद में किसकी स्थापना होती है, नाबार्ड की, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ये सबसे बाद में स्थापित हुआ है। आगे बढ़ेंगे, एग मार्क गुणवत्ता प्रमाणक चिन्ह निम्न में से किस एक संस्था द्वारा जारी किया जाता है? पहले तो आप ये समझेंगे एग मार्क होता क्या है। तो दोस्तों भारतीय मानक ब्यूरो भारत का राष्ट्रीय मानक संस्थान है जो प्रदूषण से संबंधित है और यह गुणवत्ता के लिए जाना जाता है। इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, विपणन एवं निरीक्षण निदेशालय के माध्यम से दिया जाता है। अगला प्रश्न है, राधा स्वामी पंथ से संबंधित दयाल बाग स्थित है। तो दोस्तों जो दयाल बाग है वो हमारी नगरी आगरा से आता है, तो ऑप्शन नंबर सी। अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे। अगला प्रश्न।
उत्तर प्रदेश के किसी मेयर, नगर के मेयर के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो दोस्तों हाल ही में मेयर के चुनाव हुए हैं, तो आप सभी को पता होना चाहिए उत्तर प्रदेश में मेयर के बारे में। वह नगर का प्रथम नागरिक होता है, वह नगर निगम का पदेन अध्यक्ष होता है, कार्यकारी परिषद का पदेन सभापति होता है। उपयुक्त सभी कथन सही है। तो दोस्त याद रखेंगे उपयुक्त सभी कथन सही है कि जो नगर निगम का जो मेयर होता है, जैसे हम चेयरमैन कह देते हैं अपनी भाषा में, ये प्रथम नागरिक होता है नगर का, ये पदेन सदस्य होता है और एक कार्यकारी समिति का पदेन सभापति भी होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। स्पेशल उत्तर प्रदेश के क्वेश्चन है। उत्तर प्रदेश राज्य पर्यटन निगम विकास निगम लिमिटेड की जो स्थापना थी वो उन्नीस सौ चौहत्तर में हुई। उत्तर प्रदेश राज्य वित्तीय निगम की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौवन में की गई। बताइए कौन कौन से कथन सही हैं? तो दोस्तों दोनों ही कथन आपके सही हैं, पहला और दूसरा दोनों ही कथन आपके सत्य हो जाएंगे कि उत्तर प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम की स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर में और उत्तर प्रदेश राज्य वित्तीय निगम की स्थापना उन्नीस सौ चौवन में हुई थी। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करेंगे। एक तरफ वन्यजीव विहार, दूसरी तरफ अवस्थिति दी गई है। पहला पटना, तो पटना पक्षी विहार बोला जाता है दोस्तों, ये आपके एटा में है, एटा जलेसर, जहां पर आपको घंटियों के लिए अपने प्रसिद्ध है। पार्वती अंगना की बात की जाए दोस्तों तो पार्वती अंगना आपका गोंडा में है, आप याद रखेंगे गोंडा में है। चंद्रप्रभा की बात की जाए दोस्तों, कई बार पूछा गया है और इस बार जो दो हज़ार तेईस की पीसीएस की परीक्षा हुई थी उसमें भी चंद्रप्रभा पूछा गया था चंदौली में। और रानीपुर की बात की जाए दोस्तों तो रानीपुर आपके बांदा में है। तो ये चारों आप इस तरीके से सुमिलित करेंगे और दिए गए कूट के माध्यम से इसका जवाब देंगे तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न आप देखेंगे, उत्तर प्रदेश का एकमात्र परमाणु संयंत्र नरौरा अवस्थित है। तो दोस्त याद रखेंगे नरौरा जो दिया गया है ये उत्तर प्रदेश से संबंधित है और इसका जो जिला पूछा गया वो बुलंदशहर हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। अगला प्रश्न आप सभी के सम्मुख, उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला गोखर पहाड़ पर चट्टानों को काटकर निर्मित चौबीस तीर्थंकरों की प्रतिमाओं हेतु विख्यात है? बताइए, जैन धर्म से संबंधित स्थल है और इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, महोबा। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश का महोबा जिला गोखर पहाड़ एवं चट्टानों को काटकर जैन धर्म में जो चौबीस तीर्थंकर हुए थे उनके लिए यहाँ पर स्थापित किया गया, तो ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, जनवरी दो हज़ार तेईस में भारतीय मूल के किस महामारी रोग विशेषज्ञ को अमेरिका के रोग नियंत्रण एवं रोकथाम केंद्र के प्रधान महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? अब करंट अफेयर का ये प्रश्न आ गया है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, ये नीरव डी शाह को दिया गया ये पुरस्कार। अगला प्रश्न आपके सामने है, जनवरी दो हज़ार तेईस में जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित किस नदी पर वैली सस्पेंशन ब्रिज का उद्घाटन किया गया है? सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, चिनाब नदी पर। करंट है तो थोड़ा स्पीड से पढ़ेंगे। जनवरी दो हज़ार तेईस में जैव ऊर्जा शिखर सम्मेलन दो हज़ार तेईस का आयोजन किस स्थान पर किया गया है? तो सही जवाब होगा नई दिल्ली, भारत में।
अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न आप सभी के सम्मुख है कि जनवरी 2023 में किस भारतीय रेलवे स्टेशन को उच्चतम प्लेटिनम रेटिंग के साथ हरित रेलवे स्टेशन प्रमाण पत्र प्रदान किया गया है? याद रखेंगे इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों option number A Visakhapatnam railway station को। इसी क्रम में अगला प्रश्न है, जनवरी 2023 में युवा पेशेवर योजना का प्रारंभ भारत के किस देश के मध्य किया गया है? भारत एवं किस देश के मध्य किया गया है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यूके यानी यूनाइटेड किंगडम। अगला प्रश्न है, एफ ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, जनवरी 2023 में इस शिखर सम्मेलन की प्रथम बैठक का आयोजन पुदुचेरी में किया गया। दूसरा, भारतीय विज्ञान संस्थान बंगलुरु द्वारा इस सम्मेलन का आयोजन किया गया था। दोनों ही कथन सही हो जाएंगे, पहला और दूसरा, ठीक है, याद रखेंगे। एस ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी पुदुचेरी में की गई और इसको जो प्रारंभ किया तो भारतीय किसान सॉरी भारतीय विज्ञान संस्थान बंगलुरु द्वारा इसका आयोजन किया गया था। जनवरी 2023 में जारी हेनले इंडेक्स पासपोर्ट सूचकांक 2023 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो इस बार जो हेनले पासपोर्ट में जो भारत की रैंकिंग आई है वो 85 यानी पिचासी में दर्ज की गई है। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2023 में क्रिस हिपकिंस ने किस देश के इकतालीसवें प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में। अगला प्रश्न है, जनवरी 2023 में केंद्र सरकार द्वारा प्रारंभ की गई एकीकृत खाद्य सुरक्षा योजना का क्या नाम था? याद रखेंगे दोस्तों, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। चलिए अगले प्रश्नों की तरफ बढ़ेंगे। प्रश्न है कि जनवरी 2023 में मध्य पूर्व के किस देश ने अपना पहला चंद्र रोवर राशिद लॉन्च किया है? आप सभी को पता है चंद्रमा की सतह पर जाने के लिए सभी देश लगातार प्रयास कर रहे हैं। यहाँ पर जो रोवर लॉन्च किया गया उसका नाम है चंद्र रोवर राशिद। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर, याद रखेंगे ऑप्शन नंबर ए संयुक्त अरब अमीरात ने। इसी क्रम में अगला प्रश्न है कि जनवरी 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 108वें भारतीय विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन कहां पर किया गया है? याद रखेंगे दोस्तों, इसका सही जवाब होगा option number A Nagpur Maharashtra में। अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे। जनवरी 2023 में किस मंत्रालय के तत्वावधान में सत्रहवें भारतीय प्रवासी सम्मेलन का आयोजन मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में किया गया था? तो इसका सही जवाब होगा, इसका जो आयोजन इस बार किया गया था वो विदेश मंत्रालय के द्वारा किया गया था, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, जनवरी 2023 में आजादी के अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में राष्ट्रपति भवन में ऐतिहासिक मुगल गार्डन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? याद रखेंगे राष्ट्रपति भवन के ऐतिहासिक जिसका नाम है मुगल गार्डन, और इस मुगल गार्डन को किस नाम से जाना जाएगा? तो इसको दोस्तों अमृत गार्डन के नाम से जाना जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। याद रखेंगे दोस्तों ओडीआई क्रिकेट में, ओडीआई क्रिकेट में सर्वाधिक शतक किसके नाम है? तो याद रखेंगे 49, ये आपके दो व्यक्तियों के नाम हो चुके हैं यार, एक सचिन तेंदुलकर और दूसरे आपके विराट कोहली के नाम। तो ये दोनों ही आप याद रखेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न होगा आने वाले समय में। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2023 में निम्न में से कौन सा एक यूरोपीय देश यूरोजोन अपनाने वाला बीसवां देश बन जाएगा? याद रखेंगे इसका सही जवाब होगा क्रोएशिया, ऑप्शन नंबर ए।
अगला प्रश्न है, जनवरी 2023 में निम्नलिखित में से किन दो देशों की सेनाओं के मध्य साइक्लोन वन नामक युद्धाभ्यास होगा? याद रखेंगे साइक्लोन कौन कौन से देशों के मध्य होता है, तो ये होता है दोस्तों आपके भारत और मिस्र के बीच, तो ऑप्शन नंबर बी। चलिए दोस्तों पाँच क्वेश्चन और बचे हुए हैं। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2023 में विश्व की सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन प्रदर्शनी में से एक फिटोर यानी फेरिया इंटरनेशनल डी टूरिज्म का आयोजन कहाँ पर किया गया है या कहाँ पर किया हुआ है? तो हो जाएगा मैड्रिड स्पेन में किया गया है। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे। अगला प्रश्न आपके सामने, जनवरी 2023 में मनाए गए राष्ट्रीय युवा महोत्सव के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। अब यहाँ पर कथन के माध्यम से आपको जवाब देना है। पहला कि इस महोत्सव का आयोजन 12 जनवरी को किया गया। दूसरा, इस महोत्सव का आयोजन हुबली कर्नाटक में किया गया। तीसरा, इस महोत्सव की थीम इस बार जो रखी गई थी वो थी विकसित युवा विकसित भारत। बताएंगे इसका सही जवाब क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर, इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। पहला, दूसरा, तीसरा तीनों ही कथन आपके सही थे। अगला प्रश्न आप सभी के सम्मुख है कि जनवरी 2023 में कलवरी श्रेणी की, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न होगा दोस्तों, मोस्ट इंपोर्टेंट, ठीक है, आप याद रखेंगे। जनवरी 2023 में कलवरी श्रेणी की किस पनडुब्बी को भारतीय नौसेना में सम्मिलित किया गया है? याद रखेंगे दोस्तों, इस बार जो सम्मिलित किया गया I N S Vagir को इसमें शामिल किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। इसी क्रम में अगला प्रश्न है कि एक तरफ पुस्तकें दी गई हैं, दूसरी तरफ लेखक दिए गए। अक्सर एक प्रश्न ऐसा भी आपके सामने आ जाता है जिसे हम विविध या स्टैटिक जीके के रूप में जानते हैं। तो बताइए इसमें से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? सुमेलित नहीं है। आप एक बार पुनः प्रश्न देखेंगे, इनमें से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? तो दोस्त याद रखेंगे now you breathe, ये राखी कपूर की पुस्तक है। दूसरा द गर्ल इन रूम 105, ये चेतन भगत की पुस्तक है। चेतन भगत की बहुत सारी पुस्तक मोस्ट इंपोर्टेंट होती हैं। तीसरा आपका विक्ट्री सिटी, इसकी जो पुस्तक है सलमान रुश्दी की पुस्तक है। इनकी काफी पुस्तक एग्जाम में पूछी जाती है, तो आप याद रखें चेतन भगत और सलमान रुश्दी की। द प्रॉमिस्ड लैंड, ये मानसी गुलाटी, ये आपका गलत हो जाएगा, ठीक है, ये आपका गलत हो जाएगा। ये बराक ओबामा की आत्मकथा है। किसकी? बराक ओबामा, जो अमेरिका के राष्ट्रपति रहे थे पूर्व में। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2023 में देश के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम का उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो दोस्तों आप सभी को बता दूं, हॉकी का जो सबसे बड़ा उद्घाटन खोला गया है ये आपके राउरकेला में खोला गया, option number B Rourkela Orissa में। तो ये तो थे दोस्तों 140 प्रश्न आप सभी के सामने। दृष्टि सॉरी dhyeya ias की तरफ से जो टेस्ट सीरीज दी जा रही है, आप देख पा रहे हो यहाँ पर, ये टेस्ट सीरीज नंबर 1 थी। इसमें हमने दो लेक्चरों में टेस्ट सीरीज को कवर किया था। पहले में हमने 40 प्रश्न देखे और आज की वीडियो में हमने 100 प्रश्नों को कवर किया था। अब आगे से हम क्या करेंगे, आप सभी याद रखें, अगली वीडियो में हम क्या करेंगे, 140 प्रश्नों को दो खंडों में तोड़ेंगे। एक खंड में हम जीएस के प्रश्नों को कवर करेंगे और दूसरे खंड में हम रीजनिंग के प्रश्नों को कवर करेंगे। तो इस प्रकार एक टेस्ट सीरीज यानी 140 प्रश्नों की दो वीडियो आएंगी, जिसमें एक में 120 प्रश्न होंगे जीएस यूपी स्पेशल करंट अफेयर के, और दूसरे में केवल वो 15 से 16 जो प्रश्न आते हैं आपके रीजनिंग के, इनको लेकर एक वीडियो अलग से बनाया जाएगा।
वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कंटिन्यू वीडियो इसी प्रकार की आपको देखने को मिलती रहेंगी। किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट हो किसी भी एग्जाम को लेकर, यूपीपीएससी के जितने भी एग्जाम होते हैं, यूपी ट्रिपल एस सी के जितने भी एग्जाम होते हैं, या अगर आप किसी भी अदर वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप उससे संबंधित जानकारी पूछ सकते हैं कमेंट करके। Thank you. जय हिंद, जय भारत।